अब भव्य राम मंदिर का उद्घाटन दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा हो रहा है। कांग्रेस दरकिनार करे, जो भी करे, देश की जनता कांग्रेस को दरकिनार कर चुकी है, कांग्रेस समाप्त हो चुकी है। उसके बोलने और न बोलने का क्या मतलब है। भगवान राम का मंदिर का शुभ उद्घाटन हो रहा है, खूब धूमधाम से हो रहा है। देश की जनता इंतजार कर रही है कि हमारे भगवान श्री राम राम लला वहाँ विराजे और बाईस तारीख के उस क्षण का पूरा देशवासी इंतजार कर रहा है। सब दीपावली मनाने की अभी से तैयारी कर रहे हैं।
को सिर्फ मिलेगा, उसके ऊपर जो भी होगा उसको नहीं मिलेगा। अगर तीन बच्चे से ज्यादा है तो सरकारी सहायता का फायदा नहीं मिलेगा।
देखिए, असम के माननीय मुख्यमंत्री जी बोले हैं, तो माननीय मुख्यमंत्री जी जो बोले हैं बहुत ही उनकी सही सोच होगी, सही योजना होगी, तभी वह बोले हैं।
mohan yadav आ रहे हैं बिहार, क्या लगता है कहीं ना कहीं जो यादव वोट बैंक है उसमें बीजेपी सेंधमारी की तैयारी कर रही है, क्योंकि तेजस्वी यादव ने कहा कि कोई आ जाए कुछ होने वाला नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी सबका साथ, सबका विकास, सबका सम्मान और सबका साथ के साथ काम करती है। अभी देखे होंगे कि तीन राज्यों के चुनाव में जो भारतीय जनता पार्टी को जीत हासिल हुआ है, वहाँ मुख्यमंत्री कौन कौन बने? वहाँ mohan yadav जी भी बने, साय साहब भी बने, जो एक आदि आदिवासी गरीब परिवार से आते हैं। और राजस्थान में भी वहाँ जो बने हैं भजन लाल जी, वह देखिए। तो आप जब तीन भजन लाल शर्मा जी, तो तीनों लोगों को देखिए तो भारतीय जनता पार्टी की सही सोच दिखाई पड़ती है कि यहाँ सब का साथ और न्याय, सबका विकास, सबका सम्मान की नीति है। यह परिवारवादी पार्टी नहीं है। परिवारवादी पार्टी जो है आर जे डी और कांग्रेस, जो अपने परिवार के लिए काम करती है, यह पार्टी ऐसी है जो अपने सिद्धांत और असूल के हिसाब से देश और जनसेवा के काम करती है। उसमें सब है।
आखिर राम मंदिर क्यों नहीं जा रहे हैं ये लोग?
कि क्यों नहीं जा रहे हैं, लेकिन वह ना जाना, उनको भय है किसी का, इसलिए नहीं जा रहे हैं। तुष्टिकरण की नीति है, उनको किसी का वोट चाहिए। राम जन्मभूमि मंदिर के उस भव्य उद्घाटन में चले जाएंगे तो उनका वोट खराब हो जाएगा, इसलिए नहीं जा रहे।
सीट बंटवारा को लेकर क्या होगा सर?
और अब जबकि जनता इस देश की कांग्रेस को एकदम नकार चुकी है, कांग्रेस समाप्त हो चुकी है, जिस तरह से उसका रवैया है।
सीट बंटवारे को लेकर अशोक चौधरी कह रहे हैं कि हम तो सोलह सीट में जीते हुए सत्रह,
और भाई उस बात उनसे पूछे जिनके सीट का बंटवारा हो रहा है। हमारे यहाँ सब एन डी ए में ठीक है, यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ सब सामान्य।
क्या वहां सर फटोवल है?